नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं amoxicillin 500 मिलीग्राम मेडिसिन के बारे में। Amoxicillin 500 मिलीग्राम जो capsule फॉर्मेट में आता है या फिर वो टैबलेट फॉर्मेट में भी आपको मिल सकता है। तो ये जो ड्रग है, ये दवा किस काम आता है, किस लिए amoxicillin 500 दिया जाता है, इसका यूज़ क्या है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, डोजेज क्या होता है, इसका side effects क्या है और amoxicillin की इंडियन ब्रांड नेम कौन कौन से अवेलेबल है, सारे के सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो चलिए बात करते हैं पहले चीज़, जो मेडिसिन का नाम है amoxicillin 500। तो ये 500 मिलीग्राम की capsule फॉर्मेट में ज़्यादातर केसेस में अवेलेबल होता है। इसके सॉल्ट कंपोजिशन की बात करें तो इसमें सॉल्ट कंपोजिशन होता है amoxicillin. Amoxicillin एक प्रकार की antibiotic है। अब amoxicillin antibiotic का क्या मतलब है? antibiotic एक ऐसा दवा होता है जो शरीर में बैक्टीरिया को मारता है, मतलब जहाँ पे शरीर में बैक्टीरिया इन्फेक्शन कॉज करता है, कहीं पे भी अगर कहीं पे घाव हो जाए वहाँ पे इन्फेक्शन होना चांस होता है। जैसे कि स्किन हमको प्रोटेक्ट करके रखता है, स्किन जहाँ पे काट लग जाए वहाँ से इन्फेक्शन हो सकता है। तो इन्फेक्शन को प्रोटेक्ट करने के लिए, बैक्टीरिया को मारने के लिए जो दवा यूज़ होता है उसी को antibiotic कहा जाता है और amoxicillin एक प्रकार की antibiotic है। तो इस हिसाब से amoxicillin यूज़ किया जाता है। अब amoxicillin किया जाता है। अब amoxicillin यहाँ पे कौन कौन सी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन में यूज़ किया जाता है, इसके बारे में बात करें तो देखो, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन मतलब जो कि सांस की टोटल जो ट्रैक्ट होता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट हो गया, हमारा लंग हो गया, इससे रिलेटेड इन्फेक्शन जो निमोनिया वगैरह हो गया, इसमें यूज़ किया जाता है। यूटीआई यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जो कि यूरिन की इन्फेक्शन है, वहाँ पे ये दवा यूज़ किया जाता है। और स्किन इन्फेक्शन, जहाँ पे स्किन पे कोई घाव वगैरह कुछ आ जाए वहाँ पे भी इसको यूज़ किया जाता है। Amoxicillin को बहुत ज़्यादा हद तक दिया जाता है जहाँ पर अगर स्किन में, मतलब मुंह के कहीं पे या फिर स्किन पे इन्फेक्शन हो रहा है, पिंपल वगैरह से वहाँ से इन्फेक्शन हो रहा है, या फिर मुंह के अंदर किसी जगह पे इन्फेक्शन हो, वो सारे जगह केसेस में भी amoxicillin को यूज़ किया जाता है। अब बात करते हैं amoxicillin की मोड ऑफ एक्शन। Amoxicillin जो antibiotic है किस प्रकार से काम करता है, तो इसको देखो, ये एक ऐसे दवा है जो बैक्टीरिया को मारेगा, मगर बैक्टीरिया को मारने का जो तरीका है वो अलग-अलग एंटीबायोटिक्स का अलग-अलग होता है। Amoxicillin का जो प्रोसेस है वो होता है बैक्टीरिया की सेल वॉल होता है, जैसे कि घर के चारों ओर आप दीवार लगाते हो, वैसे ही बैक्टीरिया की जो सेल है उसके चारों ओर एक दीवार है, सेल वॉल कहा जाता है। उस सेल वॉल को तैयार होने में रोक करके रखता है ये amoxicillin. सो बेसिकली सेल, जो सेल वॉल है बैक्टीरियल, उसको तैयार होने से रोकता है। इस, इसके कारण बैक्टीरिया जो है ठीक ठाक से फंक्शन नहीं कर पाता है और वो सर्वाइव नहीं कर पाता।
अब बात करते हैं डोजेज की। देखो डोजेज वैसे डिपेंड करता है कि किस कंडीशन में है, कौन सी बीमारी में दिया जा रहा है, मगर जनरली ये 500 मिलीग्राम करके दिन में दो से तीन बार दिया जाता है एज ए डोजेज। अब बात करते हैं ये amoxicillin 500 की side effects के बारे में। तो देखो side effects किसी भी antibiotic का सिमिलर होता है बहुत हद तक, जैसे कि डायरिया ज़्यादा आप ले लेंगे तो क्या होगा, ये बैक्टीरिया मारने की दवा है तो आपके शरीर में, पेट में जो अच्छा बैक्टीरिया है वो अच्छे बैक्टीरिया को भी ये मारेगा, तो इससे डायरिया हो सकता है। उसके साथ साथ स्किन रैश होना और कुछ एलर्जी रिएक्शन होना या और, और ऐसा नॉजिएटेड मतलब ऐसे उल्टी जैसा फीलिंग आना, ये सारे के सारे side effects होंगे amoxicillin 500 की। अब बात करते हैं amoxicillin के ऑल्टरनेट, मतलब इंडियन की ब्रांड, मतलब amoxicillin हिंदुस्तान में कौन कौन सी ब्रांड नेम में बहुत ज़्यादा अवेलेबल और चलता है मार्केट में। कुछ नाम मैं आपके सामने लूँगा। मॉक्स, मॉक्स नाम से चलता है, mox 500 amoxicillin 500 में आता है, mox 250 amoxicillin 250 मिलीग्राम में आता है, एमॉक्सिल बोल के एक आता है, amoxil 500 बोल के एक दवा आता है, क्लेवैम आता है, amoxicillin एंड पोटेशियम क्लेवुलिनेट एक साथ मिलके आता है क्लेवैम। तो क्लेवैम 625, वहाँ पे 500 मिलीग्राम का amoxicillin एंड 125 मिलीग्राम का क्लेवुलिनिक एसिड आता है। अब क्लेवुलिनिक एसिड क्यों आता है इसके बारे में अलग से वीडियो में बात करेंगे, क्यों ये दिया जाता है ताकि बैक्टीरिया में जो antibiotic रेजिस्टेंस हो वो ठीक से ग्रो ना हो पाए। अगर antibiotic रेजिस्टेंस किसी बैक्टीरिया का ग्रो हो गया तो वो बैक्टीरिया के खिलाफ हमारे antibiotic काम नहीं करेगा, इसीलिए पोटेशियम क्लेवुलिनेट के साथ amoxicillin दिया जाता है। एमॉक्सिक्लैव, इंड क्लैव, क्लैवैम बोल के अलग अलग जो दवा है मार्केट में अवेलेबल है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ, ताकि उन्हें भी जानकारी मिले दवा के बारे में, एंटीबायोटिक्स के बारे में। और antibiotic का जो सेवन है वो बहुत ही जांच के बाद ही करना चाहिए। Without proper requirement, without proper guidelines इस्तेमाल मत करें, क्योंकि ये अगर गलत इस्तेमाल करेंगे तो आप खुद की लाइफ को ही डेंजर में नहीं डालेंगे, बाकी सारे लोग जो कभी इस्तेमाल भी नहीं किए होंगे वो सारे लोगों की लाइफ में भी आप इसकी इम्पैक्ट आ सकता है। क्योंकि antibiotic रेजिस्टेंस एक बार किसी बैक्टीरिया की आ गया तो वो अगर हमारे सर्कुलेशन में आ जाता है, वो हमारे सिस्टम में आ जाता है, वो बाकी लोगों को इन्फेक्ट करता है, तो उनमें भी हमारे पास रहने वाले antibiotic से कुछ काम नहीं होगा। और हमारे सामने ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो ड्रग रेजिस्टेंट बैक्टीरिया जैसे कि M R S A, Methicillin resistant staphylococcus aureus, ऐसे बहुत सारे ड्रग रेजिस्टेंट बैक्टीरिया ग्रोथ हो चुका है। तो इसीलिए बहुत सावधान से यूज़ करें, प्रिस्क्रिप्शन के अलावा यूज़ मत करें, डॉक्टर के पास जाए और सही से जांच करने के बाद ही यूज़ करें और प्रॉपर कोर्स फॉलो करके यूज़ करें। दो लेने से एक लेने से ठीक हो जाए तो उसको छोड़ दे, ऐसा बिल्कुल कतई ना करें। टोटल कोर्स जैसे आपको कहा गया है उसी को स्टार्ट से एंड तक फिनिश करें, ठीक है। So that's all of it. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.